जो उनके बेटे नहीं कर सके, आज हमारे मोधी जी ने महाराश्रों को उस तरीके से न्याए दिया। मुझे लगते हैं जो सोच भी नहीं सकता, जो विचार भी नहीं कर सकते, ऐसी महाराश्रों में राजनीती का यह सब के सामने आया है, और मुझे लगता है, सही तरीके से अगर हमने देखा, तो महाराश्रों को और बाड़ासाहिब के विचारों को और उनको सही में शुरद्धान्जली देने का काम, यह हमारे आदर्निया प्राइम मिनिस्टर जी, अमिश्या जी, नड़ा साहिब जी औ आज हमारे मोधी जी ने महाराश्रों को उस तरीके से न्याए दिया, और बाड़ा साहिब को न्याए देने का काम हमारे मोधी जी ने यह महाराश्र में किया, तो मुझे लगता है येस, असली शिफसेना किसी है, शिंदे की या ठाके, मुझे लगता है बाड़ा साहिब की ह सब्सारों की सिफसेनिक होते और उनका हमेशा से यही कहना था कि मेरे परिवार से कोई मुख्यमंत्री नहीं होना चाहिए पत पर नहीं बैठना चाहिए मेरा सिफसेनिक जिनोंने सिफसेना पार्टी बनाने के लिए चपन साल दे दिये वो मुख्यमंत्री बनना चाहिए तो म मुझे लगता है उनका सपना अगर किसी ने पूरा किया है तो वह हमारे आदर्णिया देवेंद्र फणनवेश जी हैं मोदी जी और आमिशा जी आप अभी खुद देवेंद्र फणनवेश से मिलकर आ रही है अब बाचीत भी की होगी आपने कल फ्लॉट है इसकी भी बात हो है जिस पर अभी भी जो एंवीए की सरकार है वो सुप्रीम कोट पहुच गई है कि जो 39 जो लोग हैं एंवीए हैं उनको हटा दिया जाए संकत मोजन जी आज तक सब ठीक करते आएं संकत मोजन जी आगे भी बहुत ठीक करेंगे आज तक का सब समय उन्होंने समाला है तो आगे भी हमारे संकत मोजन समाले खबरों के पीछे की खबर पहुंचाते हैं हम आपकी आवाज को मुद्दा बनाते हैं हम टाइमसनाव नभारत को यूट्यूब पर लाइब देखिए सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन जरूर दबाईए खबरों के पीछे की खबर पहुंचाते हैं हम आपकी आवाज को मुद्दा बनाते हैं हम टाइमसनाव नभारत को यूट्यूब पर लाइब देखिए सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन जरूर दबाईए